आस्ट्रेलियाई अंडर 16 टीम में शामिल हुआ भाटियम मूल का मिस्ट्री गैंद बाज तमिलनाडू के जूनियर क्रिकेट खेल चुके क्रिकेटर को शामिल किया गया आस्ट्रेलियन टीम में नमस्कार दर्शकों आपके अपने चैनल PMS मीडिया में एक बड़ फिर से आपका बेहत स्वागत है शेनवान की विदाई के बाद से आस्ट्रेलियाई क्रिकेट लंबे समय से एक स्पिनर की तलाश कर रहा है ऐसे में उनकी तलाश भातिय मूल के एक मिस्ट्री गैनबाच पर आकर रुखी है पंद्रा वर्शिये निवेतन राधाकृष्णन को आगामी सीजन के लिए आस्ट्रेलिया के अंडर 16 टीम में शामिल किया गया है दस्वी कक्षा में पढ़ रहे निवेतन नेशनल चैंपिन्शिप में आस्ट्रेलिया अंडर 16 टीम का हिस्सा होंगे और उनका सामना आस्ट्रेलिया अंडर 17 से होगा वहें इसके बाद क्रिकेट आस्ट्रेलिया के प्लान के तहत दुबई भी जाएंगे निवेतन दाहिने हाथ से तेज गैनबाजी के अलावा और स्पिन गैनबाजी भी करते हैं जबकि बाएं हाथ से वो एक चाइना मैन गैनबाज है इसके साथ ही बल्लेबाजी में वो एक आरंभिक बल्लेबाज है निवेतन को क्रिकेट विराथसत में मिला है उनके पिता अंबू सेलविन तमिलनाडू के और से अंडर 25 क्रिकेट खेल चुके हैं साल 2011 में जब वो 8 साल के थे तब उन्हें चैनने के वंडर बॉय के रूप में पहचान मिली थी उन्होंने तमिलनाडू क्रिकेट के 4 डिविजन की लीग में हाट्रिक लेकर संसनी मचा दी थी लेकिन इसके बाद साल 2012 में उनके पिता व्यक्तिगतकारणों से परिवार सहित ऐस्ट्रालिया चले गए वो न्यू साउथ वेल्स की जुनियर क्रिकेट का नियमित हिस्सा बने आस्ट्रेलियाई टीम में चैन होने के बाद उन्होंने बताया कि यह है उनके लिए किसी सपने के सच होने जैसा है वे भविश्य में भी मौकों की तलाश में रहेंगे और अच्छा प्रदर्शन करना उनकी कोशिश रहेगी पिशले साल आस्ट्रेलिया के पूर्वत तेज गैनबाज रियान हैरिस अंडर सिक्स्टीन टीम के कोच थे ग्रैग चैपल चूकि टीम का संचालन कर रहे हैं इसलिए उने लगता है कि जल्दी कोई स्क्टार क्रिकेटर उनका कोच होगा वो इसके लिए काफी उतसाहिद भी है दोनों हातों से गैनबाजी करने की खूबी के फायदे बताते हुए निवेतन ने कहा मैं दोनों हातों से गैनबाजी कर सकता हूँ इसे मेरे कलब को काफी फायदा होता है और इस खूबी से उनके टीम में एक हद तक संदुलन भी आता है तो दर्शकों ये थे भारती मूल के मिस्ट्री गैनबाज जो अब ऑस्ट्रेलिया टीम के लिए खेल रहे हैं खेल के दुनिया में खबरों में अभी बस इतना ही इन खबरों को लगाता हर अपनी स्क्रीन पर पाते रहने के लिए चल्दी से हमारे चैनल PMS मीडिया को सब्सक्राइब कर लीजे ताकि देश दुनिया की हर खबर सबसे पहले हो आपकी स्क्रीन पर